Hello guys, welcome back to another video. So finally SSC MTS 2023 का हवलदार और एमटीएस दोनों का रिजल्ट आउट हो गया है। तो कितनी कट ऑफ गई है और इसके बारे में देखेंगे। और आपको पता है स्टेट वाइज कट ऑफ जाती है, दो टाइप की कट ऑफ बनी है, SSC MTS और एसएससी हवलदार, दोनों की अलग अलग आती है क्योंकि इनका एज क्राइटेरिया भी अलग था। तो देखते हैं कितनी कट ऑफ गई है। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, एग्जाम से रिलेटेड सभी अपडेट यहाँ पे मिलने लगेगी। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो यह है एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट और आज के दिन ही multitasking non technical staff and havildar examination 2023 declaration of final result ये आउट हुआ है। तो इसे डाउनलोड कर लिया है और इसमें देखते हैं क्या है। सो, आप यहाँ पे देख सकते हो ये लिखा है इन्होंने multitasking staff and havildar examination 2023 final result declaration. तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि कब से कब तक एग्ज़ाम हुआ था और उसके बाद टीयर वन एग्ज़ाम के बाद आपको पता है पीईटी होता है और पीएचटी होता है, उसकी इन्होंने डेट बताई है। उसके बाद सेकंड में इन्होंने लिखा है कि मल्टीपल शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ, नॉर्मलाइजेशन वगैरह हुआ है। थर्ड में लिखा है इन्होंने vacancy for the post of MTS in aforementioned examination had been received in two age group. आपको पता है दो एमटीएस की 18 से 25 एज ग्रुप होती है और जो हवलदार होते हैं उनकी 18 से 27 एज ग्रुप होती है। तो इसके बारे में इन्होंने यहाँ पे बताया है कि सेपरेट कट ऑफ यहाँ पे बनी है और स्टेट वाइज और यूट्यूब वाइज कट ऑफ बनी है। तो ये आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं देख लेना। तो इसमें क्वालिफाई वगैरह का इन्होंने रिजल्ट बताया है। तो सबसे पहले यहाँ पे कैटेगरी वाइज ब्रेकअप बताया इन्होंने वैकेंसी का, देख सकते हो दोनों का। यहाँ पे हवलदार का बताया इन्होंने 1788 थी और यहाँ पे एमटीएस का 1392 टोटल वैकेंसी थी। Candidate qualify for the post of havildar, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये शायद हैंडीकैप वगैरह का है। कैंडिडेट अवेलेबल थे जो हवलदार के लिए 394 थे। और इसके नीचे देखते हैं क्या है, यहाँ पे ट्राइब्स वगैरह का दिया है, यहाँ पे देख सकते हो आप। तो नीचे आओगे तो इसका कट ऑफ आपको ये रहा। तो cut off detail for the post of MTS, तो ऑल इंडिया का जो कट ऑफ था 18 से 25, यहाँ पे मार्क्स इन सेशन 2 में एक सौ सैंतालीस पॉइंट सेवन सेवन है और मार्क्स इन जी ए में देख सकते हो सिक्सटी सिक्सटी टू है। सेशन 1 में 99.95 है और यहाँ पे डी ओ बी है जो भी इनका नाम है। तो यहाँ पे कट ऑफ यहाँ पे आंध्र प्रदेश की आप देख सकते हो इतनी गई है।
इसके बाद चंडीगढ़, दिल्ली, सबका इन्होंने अलग-अलग दिया है। आप स्क्रीनशॉट लेके देख लेना, वरना आप इसके अगेंस्ट जो पीडीएफ है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये मुंबई का है, तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। कोई भी नोटिस आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। Thank you guys.